तो लेक्ट से स्टार्ट हम लोगों ने कल प्रक्ट इसके और उसके कौन कौन से हैं तो उसके लिए हमारे पास दो तरीके बुअई एक तो कहलाता है non-discounting criteria और एक कहलाता है discounting criteria non-discounting के अंतर हमारे पास दो method आते हैं और discounting criteria अंदर जो है हमारे पास चार method आते हैं तो हम ये चारो method के इसमें mainly जाहे आपके formula है और numerical तो अगर आपको formula पता है तो आपके वो उसी हिसाब से उसको लिख पाएंगे तो फुड़ा एक brief introduction और एक numerical लेगे जिससे हम ये सारे method ये सारे के सारे method हम एक numerical में fulfill करेंगे तो चलिए देखते हैं आगे सबसे पहले आते हैं non-discounting method ये अगर आपका याद रखे जाए कि जो paper का pattern हो सकता है कि change हो तो इसी तरह की question आएंगे जैसे छोटे-छोटे question होते हैं तो सबसे पहला है payback period method payback period method तो इसमें क्या होता है जैसे यहां पर नंबर आप कोश्ट जो इसका के बना है कि जब मास लेजी आप अ कर दो ए आपके किसी प्रोजेक्ट में आपका एक लाग रुपय इंवेस्टेट और उसका जो रिटरन मिल रहा है उसका जो आपको रिटरन मल रहा है हर साल अलग-अलग मिल रहा है अगर आपका माली ये आपका जो कैस आउट फ्लो डिवाड़ बाई कैस इंफ्लो हो जाएगा परेनम मतलब कि मैं आपको फुड़ा सा कैल्कुलेशन करके भी दिखा दिता हूं लेकिन मुझे इसके लिए थोड़ा सा इस चेंज करना पड़ेगा आपका मैं आपका मुझे आपका इस्ट्रिंग है अपका इसंगे दू़ाइओ लेकिन कि में आपका इस्ट्रिंग खींग, बूग्ट की। यह रहा जैसे यह आपके पास जो इसमीन है अब इसमें एक एग्जाम्पिल के थू समझते हैं कि आपका जो कॉंस्टेंट टाइम पिरेट में होता है तो कैसे माल लीजिए आपने जो एक लाख रुपए एक प्रोजेक्ट में यह लगाया और आपका हर साल उसका जो रिटन है वो 20,000 है जो 20,000 है ठीक तो इसका मतलब आपका जो पेबेक पिरियेड क्या होगा जो टूर्टल आपका कैस आउट्फलर आपने जो उसमें लगाया है वन लैट डिवाइड़ वाइड़ आपके जो कैस इन जो कॉंस्टेंट है तो सीघर 20,000 आ जाएगा ठीक डि छिटन है जो टूर्टल को इसको रिकवार कर रहारे है और उसको हम कितने ताइम में अपनी कॉस्टको रिटबर कर पा रहे हुत है यही अभी तो यह आपका अगर आपका यह कॉंस्टेंट ना अगर आपका यह कॉंस्टेंट ना तो क्या होगा तब उस केस में आपका जो फर्मूला बनेगा वह होगा completed years completed years का मतलब कि जितने साल में आपका प्रोजेक्ट complete हो रहा है कहां तक कॉस्ट को cover होने में मान लिए आपका है एक लाफ रिपेर इन्वेस्ट किया आपका पहले साल साल है 15,000 दूसरे साल 20,000 फिर 35,000 फिर 40,000 फिर इस तरह से आपके रिटन दिये हैं मान लिए तो आप क्या करेंगे कि देखेंगे कि कितने साल तक आपका cover हो रहा है मान लेजिए 15,20,35 25,000 फिर इसके बाद चालिस चालिस हो जाएगा एक लाफ दस हजार तो आपको तीन साल यह हो गए बचेगा इसके बाद कितना बचेगा इसके बाद 30,000 तो वह 30,000 आपका आएगा required inflow में वह आपका आएगा required inflow में और फिर inflow of next year फिर आपका जितना next year में inflow मतलब कि return आ रहा होगा उससे divide कर देंगे और into 12 का multiply कर देंगे तो आपका जो payback period है वह आपका निकल आएगा ठीक आगे देखेंगे अभी इसके हम example के दिए और करेंगे इसके बाद है annual rate of return इसको बोलते है average rate of return या annual rate of return ARR ये काफी पूछा जगता है what is ARR तो इसमें क्या होगा ARR means the average annual earning on the project आपका जो average है जो आपकी annually average earning है वो आपकी कहलाती है average rate of return under this matter profit after tax and depreciation is considered आपकी जितनी भी income है उसमें से tax और depreciation घटा देंगे फिक इसके बाद जितने साल भी होंगे उसमें से उसका पूरा total sum कर देंगे उससे divide कर देंगे और उपर average लिख देंगे और नीचे average investment लिख देंगे क्योंकि इसमें अलग-अलग investment है average वाले में और एक होता है initial investment तो आपका उसमें average profit और जो सुरुआत में जितना लगाया सा हम वो लिख देंगे अगर आपके investment अलग-अलग है अगर आपके investment अलग-अलग है तो आप क्या करेंगे उसका average investment निकालेंगे अगर आपका यह कर्थे आपने इनिवेस्ट किया है initial में तो आप केवल वही रखेंगे लेकिन आपको जो profit है वो आपको आफ्टर टैक्सी कैल्कुलेट करना है इसमें 100 का multiply इसलिए ताकि आप percentage में निकाल सकेंगी आपका कि इतना average rate of return निकला है आगे आते हूं payback period discounting अभी क्या थे यह देखिए हमारे पास दो method से non-discounting में कौन सा एक सा payback period और एक सा accounting rate of return यह average rate of return यह दो तो यह दो हमने निकाल लिए अब आते हैं हमारे पास discounting criteria इसमें हमारे पास चार method है discounting payback period NPV इसका net present value फिर है profitability index और है internal rate of return आई आर आर तो अब हम discounting criteria में देखते हैं कि हमारे पास क्या क्या है तो discounting criteria में सबसे पहले payback period इसमें भी हमें time value of money बता रहे हैं जब time value of money बता रहे हैं तो हमने उसमें एक present value factor की टेबल होती है उसकी टेबल से हमें हर year का और percentage का क्या दिया होता है एक value दी होती है वह value दी होती है तो हमें क्या करना होता है कि हमें उसका value निकालना मान लिए कि अभी आपने अभी आपने जो invest किया है और उसको आपको return बार मिलना है 20,000 पहले year में 30,000 सेकंड year में तो 20,000 का अभी value क्या होगा 20,000 का अभी value क्या होगा तो हम क्या करेंगे उसमें जो हमारे पास PV factor है उसके दौरह हम उसको निकाल लेंगे इसको बोलते हैं discounted payback period method for this discounted cash inflows are calculated by multiplying the PV factors into cash inflows हम क्या करेंगे हमारे पास जो cash inflows है उसमें हम PV factors का multiply कर देंगे हमारे पास फार्मूला क्या बन जाएगा discounted payback period देखिए फार्मूला लगभक सेम वही है बस क्या है आपका जो inflows है वो change हो रहा है तो आपके inflows है केवल वो change हो जाएगी क्यों कि उसमें PV factor का आपने मल्टिप्लाइ कर दिया है तो discounting payback period equal to completed year plus required inflow divided by inflow of next year into 12 ठीक आगे देखते हैं discounting credit is a net present value net present value क्या होती है यह हम लोग पीछे निकाल चुके है यह time value आप मनी में हम निकाल चुके है NPV एक बार फिर से यहां पर इसको देख लेते हैं इट इस दा बेस्ट मैथट पर evaluation of investment proposal इसमें यह सबसे बढ़िया तरीका होता है क्यों कि आपको जो future में जो भी मिलने वाला है आपको जो future में मिलने वाला है उसकी अभी क्या value होगी ये जानना बहुत जरूरी होता है आपकर future में मिलने वाला है उसकी अभी value हमें निकालना होता है तो उसके लिए देखे जो आपको फिकर में मिलें न वो जो धेटर आएंगे और माइनस पीवी वैलू आफ आउट्फलो पीवी वैलू आफ जो आप जो उसमें इन्वेस्ट करने वाले हैं तो उनका प्रजेंट वैलू फिर इसके बाद आपको क्या करना है अगर आपको क्या करना है गटा देना है इन्वेस्ट में से आपको आऊट्फलो को गटा देना है मतब जितना मिला और जितना लगाया अब अगर आपका NPV पॉस्टिव आता है तो क्या है आपने जो इन्वेश्ट किया है प्रोजेक्ट में इसका मतलब कि वो प्रोजेक्ट सही है और आपको उसमें प्रॉफिट मिलेगा और अगर आपका NPV निगेटिव आता है अगर आपका NPV निगेटिव आता है तो इसका मतलब कि आपका जो प्रोजेक्ट में इन्वेश्ट टिकर रहे हैं वो उसमें लॉस्ट के पॉसिबिल्टी है उसमें लॉस्ट हो सकता है आप उसको इन्वेश्ट उसमें ना करें ठीक अ आपका 0 आजाता है अगर आपका NPV 0 आता है तो फिर आपको क्या है आप चाहे तो उसको accept कर सकते हैं और चाहे तो reject कर सकते हैं क्यों कि आपका उसमें ना ही profit है ना ही loss है मतलब कि break-even है आपका break-even वाली condition आजाती है ना ही आपको उसमें कुछ return मिलना है और ना ही आपका उसमें कुछ जाए रहा है हाँ हो सकता है कि time वगेरा आपको जाए अपनी उसकी मेहनद चली जाए लेकिन चूंकि हम लोग यहां सारा का सारा financial term में हैं तो इसका एक drawback ही ही आपके efforts लग जाएगे जिसका उसमें calculation बैगे तो net present value आप इस तरह से निकाल सकते हैं दूसरा है profitability index profitability index में क्या है as the NPV method it is also so that project is accepted or not NPV में हमने क्या किया था कि अगर हमार प्रोजेक्ट positive है जो NPV है अगर positive है तो हम उसको accept करेंगे और अगर negative है तो reject करेंगे और case आप 0 में हम क्या करेंगे either accept or reject अब profitability index में भी similar आपको यही कर रहा है लेकिन calculation का criteria थोड़ा सा change है क्या कि इसमें आपको total cash inflows निकालने है total cash inflows मतलब कि आपको total कितना return मिला और आपको total cash outflows आप calculate कर लेंगे इसके बाग जो आपके total cash inflows है उसमें से जो total cash outflows है उससे आप divide कर देंगे तो अगर यह जो आएगा वो कहलाएगा आपका profitability index यह आपको कहलाएगा profitability index अब अगर आपका PI मतलब profitability index 1 से greater है एक से greater है तो आप project को accept करेंगे मतलब कि उसमें invest करेंगे और अगर आपका जो profitability index मतलब कि उसका ratio less than 1 आ रहा है तो फिर आप उस investment को reject कर देंगे उस proposal को आप reject कर देंगे जिसमें आपको invest करने वाले हैं क्यों? सीरीजी बात है आपका 1 से कम कब आएगा? जब cash inflows आपके total cash outflow से कम होंगे आपके कम होंगे तब यह decimal में आएगा तो आपका 1 से कम होगा तो फिर उस case में आपको reject करना आप और इसमें एक हो है अगर आपका just equal to 1 आता है तो फिर आप वही PV वाली करने तन आइधर baby you can accept it और reject it आप accept it भी करते हैं और नहीं भी करते हैं क्यों? क्योंकि उस case में भी आपके total cash inflows और total cash outflows equal होंगे बराबर होंगे तब ही बनाएगा ठीक तो इस तरह से आप profitability index निकाल लेंगे और आप अपने investment proposal है उसको accept it या reject कर सकते हैं इसके बाद IRR ये short question में पूछा जाता है याद रखेंगे ये short question में पूछा जाता है और इसको बहुत ध्यान से समझेगा इसका numerical भी आने की संभावना रहती है तो इसको बोलते हैं internal rate of return internal rate of return is the rate of return that a project earns ये वो rate है जिसमें project की income होती है जिस rate से project income कर रहा है the rate of discount calculated by trial and error method तो rate of discount है वो trial and error method से calculate किया जाता है where the present value of future cash flows is equal to the present value of outflows अब देखिए नहां पर क्या है present value of future cash flows जो आपको future में cash flow होने है और जो future में outflows हो रहे हैं जो future में outflows हो रहे हैं जो इन्वेस्ट कर रहे हैं उसकी present value क्या कहलाती है जब बराबर होते हैं तो वो है आपका as known as the internal date of return when the present value of cash flows जो आपके future में cash flows आ रहे हैं और जब आपके cash flows में सारे हैं ठीक है ना फिर यहां पर नीचे आपका present value of outflows जो आप उसमें लगा रहे हैं तो when equal to the value of outflows is known as the internal rate of return अब इसमें देखी इसमें होता क्या है कि आपके इसमें एक या एक से ज्यादा rate होते हैं आपके एक या एक से ज्यादा rate होते हैं तो उसमें क्या है आपको सारे के सारे rate का उसमें लेना पड़ता है हमें calculation करनी पड़ती है सिमाले जी के दो रेट आपके हैं चाहान को is फिर्डर निकालने के लिए आपको higher rate minus nPV of higher rate, nPV of higher rate, इस चीज को थोड़ा याद रखीगा, जो higher rates पे आपकी net present value आएगी, याद रखीगे, इसमें हम जो net present value factor है, जो nPV factor है, उससे multiply करके निकालेंगे, divided by difference in cash flows, आपके पार जो cash flows हो रहे हैं, उसका difference और into difference in rate, इस तरह से हम इसको निकालेंगे, आगे देखीगे ये तो हो गया, higher rate पे, अगर lower rate से निकाल रहे हैं, तो lower rate में, higher rate में क्या करेंगे, आप subtract कर रहे हैं, आप higher rate में subtract करेंगे, अगर आप lower rate ले रहे हैं, तो आपको plus करना है, internal rate पेटर, अगर higher rate से ले रहे हैं, तो आपको subtract करना है, और अगर आप lower rate से निकाल रहे हैं, तो आपको plus करना है, ठीक, formula बाकी देख्टों सेम, वही रहेगा, IRR मेंज, lower rate प्लस, NPV of lower rate, अब यहाँ पर क्या है, lower rate की net present value, वाली जे एक हो गया 25%, एक हो गया 20%, अगर इसमें हम higher rate वाले में देखें, तो मालेजिए आपके दो rate of return, जिससे आपको NPV, IRR निकालना है, internal rate of return, एक माल लेते हैं 25%, एक माल लेते हैं 20%, तो आपका यहाँ पर higher rate कितना, 25, यहाँ जाएगा, फिर NPV of higher rate, जितना भी NPV, पातला कि 25% पर जितना NPV होगा वो, उसका net present value, difference in cash flows, जो आपके cash flows हो रहे हैं, उनका difference into difference in date, difference 20 और 25 था, तो 25-25 यहाँ पर आजाएगा, अब similarly, जिए वाला case लेंगे, lower वाला, तो यहाँ पर क्या है, आपका 20 आजाएगा, यहाँ पर आपका 20 आजाएगा, प्लस 20% पर NPV होगा, आपका 20% पर NPV निकाल देंगे, ठी और यहाँ पर 5 वही आजाएगा difference in, हमरे पास rate, तो इस तरह से हम IRR निकाल लेगे, अभी numerical करते हैं तो और समझ जाएगा, यह आपके method हो गए, ठीक, अब जरह हम एक example लेते हैं, और इसमें जितने भी यह method हैं, उनको हम apply करते हैं, देखिए, आपके पास एक project दिया हुए आपके पास एक project दिया हुआ है, क्या है, the expected cash flows of a project are, आपका यह cash flows, मतलब कि यह influx हैं दिये हुए, cash flows, influx दिये हुए, क्योंकि नीचे यहाँ आपका outflow दिया हुआ है, कितना है, first year में 20,000, second year में 30,000, third year में 40,000, fourth year में 50,000, और fifth year में 30,000, यह आपके cash flows दिये हुए, cash outflow is rupees 1 lakh, आपका जो cash उसमें लगा है, वो लगा है एक लाग का, एक लाग का उसमें आपका cash लगा है उस project में, the cost of capital is 10%, जो आपकी उसकी cost of capital है, वो 10%, हमें क्या निकलना है, calculate the following, क्या क्या निकालना है देखिए, NPV, profitability index, IRR, payback period, discounting payback period, हमें लगबग सभी कुछ निकालना है, पहले calculate करते हैं, NPV, NPV के लिए हमने पताया था, आपको निकालना है क्या, present value factor से उसका cash flow, आपको present value factor से उसका cash flow, तो देखिए, जो पहले साल में 20,000 मिलेगा, जो पहले साल में 20,000 मिलेगा, तो 10%, cost of capital हमारे पास 10% है, 10% पर पहले साल, एक साल का present value factor है, 0.909, ये, तो इसकी present value क्या होगी, that is 20,000 into 0.909, 20,000 into 0.909, ये आजाएगा आपका 18,180, 18,180, ये आपका पहले साल का present value है, आपको return मिल रहा है, cash flow, 20,000, लेकिन उसका present value है, आपका 18,180, छीक, similarly, second year में आपको जो मिल रहा है, that is 30,000, second year में आपको मिल रहा है, 30,000, उसके लिए, दो साल का present value factor 10% पर है, 0.826, 0.826, तो 30,000 into 0.826, 30,000 into 0.826, कितना आजाएगा, 24,780, 24,780, ये हमने इसमें decimal के 3 point तक लिया है, इसमें सच 4 ये 5 डिजिट तक होता है, इसमें 4 ये 5 डिजिट तक होता है, तो जैसी यहाँ पर 0.909 है लिखा, यहाँ पर 87 भी हो सकता है, तो यहाँ पर हमने, जूंकि 3 डिजिट तक ले लिया है, तो हमने सीधा इसको round-up कर लिया है, तो सेकेंड येर में आपका जो cash flow की present value होगी, वो होगी 30,000 के return था, लेकिन उसकी value होगी 24,780, Similarly, third year में, जो third year में है, return मिल रहा है 40,000, तो तीन साल का present value factor 10% पर है, 0.751, और जब इसका multiply करेंगे, तो इसकी value आएगी 30,000, 40,000, 30,000, 40,000, अब देखिए, ऐसे ही fourth year के लिए आपका हैगा, 34,150, और fifth year के आ रहा है आपका 18,600, तो जो total cash inflow है, जो total cash inflow है, वो क्या आएगा, सबको हम add करें, इन सबको add कर देते हैं, कितना, 18,180, 24,780, 30,040, 34,150, 18,600, तो total add किया, तो हमारे पास आया, 125,750, हमारे पास ये आया है, 125,750, तो इसका मतलब कि हमारा NPV, अब यहाँ पर देखे, हमें क्या खरना था, NPV positive है या negative, हमारे पास NPV positive है या negative, तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास total cash inflow है, हमारे पास जो total cash inflow है, उसमें से हम total cash outflow को घटा देंगे, हम total जो हमारे पास cash inflow है, मतलब कि यहाँ से क्या करेंगे, 1,25,750, माइनस 1,00,000, हम इतना करेंगे, हम इतना कर देंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 25,750, तो अब देखिए, यह क्या है, positive, यह हमारे पास positive है, मतलब कि हमने जो invest किया है, इसमें से हमें 25,750, extra मिल रहा है, तो अब यह project accept होगा, यह reject अब आप पता लगा सकते हैं, यह positive है, हमें क्या बता था है, यह positive है, तो project is accepted, ठीक, अब मैं थोड़ा सा change कर रहा हूं, और इसको फिर से screen पर इसका calculation के लिए आपको थोड़ा सा show कर रहे हैं हम, entire screen, यह रहा, यह, अब हम क्या करते हैं, हमें निकालना है PI, हमें निकालना है PI, that is profitability index, हम निकालना है, यह, profitability index, यहां से देखिए, हम निकाल लेते हैं, calculator, यह रहा, हमारे पास, जो PI निकालने का formula था, अगर आपको याद हो, तो देखिए, total cash inflows divided by total cash outflows, यह देखिए, total cash inflows divided by total cash outflows, हम project accept होगा, अगर more than 1 होगा, और reject होगा, अगर less than 1 होगा, देखिए, हमारे पास जो पहला है, यह, हमने यहीं पर PI यह निकाल दिया हुआ, this is your PI, यह क्या है, 1.25, एक बार इसको calculate कर लेते हैं, जराब, हमारे पास है, 1,25,750, divided by, यह आपकी क्या है, total cash inflows है, divided by total cash outflows, कितना 1,00,000, तो हमारे पास क्या आगया, 1.2575, so since the value of PI is greater than 1, so the project will be accepted, जो investment proposal है, आपका वो accept हो जाएगा, यह कि इसमें जो PI की value है, वो more than 1 है, वो 1 होने की वज़िद, more than 1 है, तो आपका यह accept हो जाएगा, यह हो गया आपका profitability index, तो आपकी दो चीज़े निकलाएं, क्या, एक निकलाया आपका net present value, और एक निकलाया आपका profitability index, क्या है, दोनों ही case में आपका क्या है, जो investment proposal आपने दिया है, वो accept हो रहा है, क्योंकि वो हमारी जी होई circumstances condition को follow कर रहा है, अब देखते हैं IRR, निकालने के लिए हमारे पास दो rate दिये हुए हैं, हमारे पास दो rate दिये हुए, एक 18% है, एक 19% है, एक 18% है और एक 19% है, तो हमें क्या करना है, हमने क्या बताया तब, higher rate, higher rate, minus आपका PV value of cash flows, PV value of cash flows divided by, divided by total cash, जो outflows हैं, उसका differences, उसके differences, ठीक है न, और into में, into में difference of the rates हैं, difference of rates हैं, तो देखेगा, हमारे पास सबसे पहले, तो एक साल का 19% पर जो PV factor है, वो है 0.84, 19% पर जो एक साल का PV factor है, वो है 0.84, फिर, 19% पर दो साल का PV factor है, हमारे पास 0.706, हमारे पास, जो दो साल का PV factor है, 19% पर 0.706, ठीक, तीन साल का 19% पर PV factor है, 0.593, फिर, 4 यर का PV factor 19% पर 0.499, फिर, 5 यर का PV factor 19% पर 0.42, ठीक, आप हमें क्या करना है, इनकी present value निकाल लेने हैं, इनकी present value, तो 20,000 इंटू 0.84, 20,000 इंटू 0.84, हम एक कैल्कुलेट करके दिखा रहे हैं, तो आपको आइडिया लग जाएगा, तो 20,000, 20,000 इंटू 0.84, ये रहा आपका देखे, 16,800, ये रहा आपका, 16,800 ये आपका आगया, ठीक, similarly यहाँ पर second year के लिए जो निकालेंगे, तो उसकी 30,000 की जो आपके present value होगी, वो होगी 21,180, 40,000 की third year में present value होगी 23,720, 50,000 की fourth year में present value होगी 24,950, याद रखिए, ये हमारे पास 19% पर है, जब हमारे पास PV factor 19% है, क्योंकि ये value जब हमारे ये PV factor का percentage change हो जाता है, तो ये भी change हो जाते हैं सब, ठीक है न, ऐसा नहीं कि हमेंसा ये ही रहते हैं, ये जो हमारे पास ये percentage ये है न, इसके साब से होता है ये सब, हम क्या करेंगे, total cash in close निकाल लेंगे, हम इन सब को add कर रहा है, तो देखिए कितना आया, 99,250, हमारे पास total cash outflow कितना था, हमारे पास total cash outflow था, one lakh हमने एक लाफ रुपए invest किया था, difference कितना आ रहा है, difference आ रहा है, 750 का, इसमें difference आ रहा है, 750 का, ठीक, अब हमें क्या निकालना है, formula, तो देखिए, higher rate से निकाले, तो higher rate से अगर निकालेंगे, तो हमारे पास क्या होगा, 19, मैं यहाँ पर, हमारे पास है, 19 minus, ठीक, हमारे पास 19 minus, अब हमें क्या है, formula के according, जो हमारे पास total, हमारे पास यह आया है, हमारे पास total PV values है, हमारे पास total PV values है, तो देखिए, जो लोग बाद में आ हैं, उनके लिए formula एक बार देखिए, NPV of higher rate, NPV of higher rate, तो हमें क्या करना है, यहाँ पर higher rate में इसको रख देना है, टिक, कितना आया है, हमारे पास साथ तो पचास, यह हमारे पास total कितना है, साथ तो पचास, तो हम यहाँ पर रख देते हैं, minus 750, divided by, और मुले में क्या है हमारे पास, again, हमारे पास है, difference in cash flows, हमारे पास cash flow में difference है, कितना आ रहा है, तो अब हमें सारे cash flows का differences निकालना है, हमारे cash flow का differences हमें निकालना है, चिक, कितना आ रहा है, that is 2500, आपका 2500, चिक, हम इसको लिख देंगे यहाँ पर 2500, आपको भी पता है, कैसे निकले गई यह, यह आप, इसके, इसके differences निकालने गे, इसके, इसके differences निकालने गे यह, चिक, तो हम यहाँ पर रख देते हैं, 2500, फिर into में, हमारे पास यहाँ पर into में है, क्या difference of rate, तो यह यहाँ पर आएगा bracket में, 19-18, 19-18, अब हमारे पास जो इसका calculation होगा, वो आ जाएगा, तो यह आया हमारे पास कितना, यह है, 18.7%, 18.7% हमारे पास यह, आड़ यह, चिक, अब अगर हम यहाँ से निकालते हैं, हम यहाँ से 18% से निकालेंगे, तो 18% से क्या होगा, 18% का cash flow देखेंगे, हम अब 18% के cash flow में देखते हैं, जो आपका 18% का है, तो 18% में क्या हो जाएगा, पहले साल का जो PV है, वो कितना आ रहा है, 0.847, 0.847, तो इसकी value कितने आएगी, 16,940, ऐसे सब यह पूरा आप अड़ कर लेंगे, तो आपका आ रहा है, 1,750, 1,750, इसमें भी जो नीचे का difference है, नीचे का difference दोनों का कितना रहेगा, वो 2500 ही रहेगा, 2500, यह 2500 मैंने बताया था ना, कि जो इसका, इसका difference है, जो हमारे पास less cash out flows है, total cash inflows है, इसका difference है, और जो हमारे पास NPI आया है, NPV का difference, कैसे आएगा, यहाँ पर देख लीजिए, जो हमारे पास है, यह हमारे पास था 1750, अब फिर वो minus, और यह within the bracket minus 750, यह था, हमारे पास, यह क्या minus हो जाएगा, प्लस, तो हम यहाँ पर लिख देंगे 2500, मैं सीधर डायेट लिख लेगा, यह इस तरह से आया, ठीक, अब यही जब हम 18% में निकालेंगे, हम इसको, जब 18% में निकालेंगे, तो 18% के हिसाफ से अब देखिए क्या आएगा, जो 18 वाल आएगा, तो यहाँ पर अब हम, जो हमने यहाँ पर minus किया था, यहाँ पर आएगा 18 plus, यह plus हो जाएगा, अब इसके साथ का difference है, अब इसके साथ वाले difference है, यहाँ पर क्या था, 70, 750 का, यहाँ पर difference है, हमारे पास, 1750 का, अब हम यहाँ पर लिखेंगे, 1750, हम यहाँ पर लिखेंगे, 1750, डिवाइड बाइ, difference है वाई, 2500, टिक्स, और इंटू में, इन ब्रैकेट, यह आजाएगा आपका, 19 minus 18, यह आजाएगा आपका, अहले हमने जब higher rate से निकाला था, तो less करके निकाला था, और जब हमने lower rate से निकाला, तो हमने plus करके निकाला, अब इस तरह से हमारे पास देखिए, केतना आ जाएगा, IRR, 18.7%, हमारे पास, 18.7% IRR, आगे, आगे देखते हैं, अब हमारे पास, non-discounting payback period निकालते हैं, अब हम non-discounting payback period निकालते हैं, payback period का मतलब है, कि हम कितने साल में अपना cost जो है cover कर लेंगे, हम कितना cost cover कर लेंगे, तो जो हमारे पास return आ रहे हैं, जो हमारे पास return आ रहे हैं, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 30,000, हम क्या करेंगे, इसके cumulative cash flow निकाल लेंगे, हम इसके cumulative cash flow निकाल लेते हैं, cumulative cash flow कैसे निकालते हैं, जैसे आपने statistics में पढ़ा होना कि cumulative frequency निकालते हैं, एसे ही यहाँ पर cumulative cash flow निकालेंगे, पहले साल का रिक्टो सेम रख गिया, अगले साल में जो next year का होता है, उसको add कर गिया, कंटी प्लस 30, कितना हो गया, 50,000, 50 प्लस 40, कितना हो गया, 90,000, 90 प्लस 50, कितना हो गया, 1,40,000, फिर 1,40,000, प्लस 30, कितना हो गया, 1,70,000, यह हो गया, आपकी cumulative cash flow, अब जो payback period निकालना है, नॉन डिसकांटिंग में, तो हम क्या करेंगे, completed years, completed years, अब यहां पर completed years में, कितने साल में हमें complete हो रहा है, तीन साल में हमें कितना मिल रहा है, 90,000, 90,000, इन साल में 97 मिल रहा है, अब हमारे पास बच्चा कितना है, हमारे पास बच्चा कितना है, हमने लगाया था एक लाख रुपर, एक लाख रुपर बच्चा था, एक हमें 10,000 रिकावर करना है तो means 1,00-90,000 तो देखे 10,000 यहां परादेखो 1,00-10,000 तीन साल में हमने 90,000 कवर किया बाखी का जो बचा है प्लस 1,00-90,000 divided by inflow of next year अगले साल में कितना मिलेगा अगले साल में हमें मिल रहा है 50,000 यह 40,000 तो हमारा 90,000 कवर हो गया अगले साल में मिल रहा है 50,000 तो divided by inflow of next year तो कितना 50,000 इंटू 12 इंटू 12 तो अब देखिए हमारा रपस कितना आया 3 years फिर यहां पर आएगा आपका कितना 10,000 by 50,000 तो कितना आजाएगा 0.2 10,000 तो कितना हो जाएगा आपके पास 1,00,000 हो जाएगा 10,000 से हो जाएगा 0.2 आजाएगा 0.2 में 12 तो 2.4 आजाएगा हमार पस 2.4 आजाएगा तो 3 years में हम 2.4 और दोड़े है तो 5.4 years में आपका 1,00,000 कवर हो जाएगा इसको बोलते हैं नॉन डिस्कांटिंग पेड़ेक पूरियल अब देखिए डिस्कांटेट है क्या होगा जो डिस्कांटेट है उसमें फॉर्मूला वही रहेगा लेकिन अब हम इसमें जो हमार पास कैस इंक्रूज है अब उनकी हम क्या निकालेंगे प्रिजंट वैलू हम निकालेंगे तो देखिए दस परसेंट पर हमारे पास कॉस्ट अब कैपिटल दिया था कितना दस परसेंट पर हमारे पास जो इंक्रूज है फस्ट यर के लिए कितना है एटीन थाउजन वन हंड़ेट एक्टी सेकेंड यर पर 24,780 किसका 30,000 फिर यहां पर थर्ड यहर में फिर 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 में 50,000 का टैस्ट लो है और फिर फिर में जो पीवी वैलू है यास लोगो के 30,000 की 18,600 अगें अब हमारे पास ही क्या है अब हमारे पास यह discounted cash flow है अब हम इसका क्या करेंगे वही दिक्रों सेम cumulative cash flows निकाल लेंगे हम निकालेंगे cumulative cash flows तो देखिए हैं पर सबसे पहले पहली फस्ट यर का सेम प्लस दूसरे साल में हम उसको add कर देंगे कितना 24,780 तो हमारे पास कितना हो जाएगा 42,900 इसकी इसमें से हम next third year को जोड़ेंगे कितना हैगा 30,000 40 तो हमारे पास हो जाएगा 73,000 अब यहाँ पर देखिए अगले साल में हमारे ही एक लाव से जादा हो रहा है एक लाक से जादा हो रहा है अगले साल कितना इंफ्लो है 34,150 अगले साल का inflow into 12 तो देखिए इसका कितना आ जाएगा हम इसको कल्कुलेट कर रहे हैं यह है हमारे पाद 1,00,00 1,00,00-73,000 आया कितना 27,000 डिवाइद बाई 34,150 यह आया हमारे पास 0.790 इसमें इंटू 12 कितना 9,9.48, 9.48 में से हम कितना आपके 3 years और add कर देते हैं 9 point इसमें से plus का 3 और add कर दीजिए तो कितना हो गया 12.48 यह देखिए यह नीचे लिखा है आपका 12.48 यह आपके इतने साल में आपकी cost कवर होगी अगर हम discounting payback period method से इसको solve करते हैं ठीक, last में conclusion देख लिए we have studied various evaluation criteria for capital budgeting हमने यह different method पर लिये है capital budgeting के evaluation के लिए generally an impression created that the firm should use NPV method for decision making generally सबसे बढ़ियां यही रहता है कि आप NPV method को इस्तेमाल करें decision बनाने के लिए आप जो project इस project में invest करना चाहते हैं या आप proposal देना चाहते हैं लोग यही prefer करते हैं कि जो आप discounting में है तो उसमें क्या हो जाती है आपको time value आपको उसमें निकल जाती है तो आप चाहें कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं और हम prefer करते हैं कि आप जो net present value है आप उसको prefer कर सकते हैं तो यह हो गया आपका क्या जो capital budgeting की techniques हैं उसके detail और उसके numerical हो गया अब अगर यहां तक किसी की कोई problem हो तो पूछ सकता है तो हमने आपके capital budgeting की process capital budgeting उसके objective और उसकी techniques उसके numerical हमने पड़ लिए हैं अब जो है कल हम अब इसके आगे चलेंगे